इस वीडियो को आप एक मिनिट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग हम फिर से वापसा चुके एक नए वीडियो के साथ तो गाईज अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और इस हमारी बैल आइकिन को भी दबा दीजे इस वीडियो को लाइक करिए कॉमेंट करिए अपने फ्रेंड के साथ फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए गाईज हम बहुत सारे वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं माओं और भेनों की जो घरों में बैठी हैं जो बाहर आई हैं बाइज़त रोजगार कमाने के लिए उनकी इज़ते उचाली गए एक तो मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि जब हमारे मर्द हजरात जिनकी मर्दानगी इस कदर बढ़ जाती है तो उनको गालियों के सहारे के लिए माओं और भेनों की क्यों जरूरत पड़ती है आज विफाकी हुकूमत के नुमाइंदों की तरफ से मने बिलखुस अली अवान की तरफ से और आपोजिशन के भी बहुत सारे हजरात की तरफ से माओं और बहनों की गालियां बकी गई, पारलिमेंट के फ्लोर पे बकी गई और अजीब बात ये के स्पीकर कौमी असेम्बली डिसिप्लिन को नाफिज करने में कम्पलीटली नाकाम रहे मैं वो गालियां तो नहीं सुना सकती आपको, लेकिन वो एहवाल जरूर दिखा सकती हूँ, जरा मुलाइजा करिएगा, आज कौमी असेम्बली में क्या हालात थे ये तो आपने कौमी असेम्बली के हालात देख लिए, सुबाई असेम्बली सेंज जिसके अंदर बजट पेश किया जा रहा थे, वहां भी हालात कुछ मुक्तलिफ नहीं थे, बाकाइदा सीटियों का अरेंजमेंट, वाज़ों का अरेंजमेंट किया गया थाकि किसी भी त होता है कि हुकूमत की तरफ से जो बजट पेश किया जा रहा हो, बाकि बहतर क्या होता है, तरजी ही है यह उनी चाहिए हर जमात की, कि जो बजट पेश किया जा रहा हो, उसको चुप करके सुना जाए, समझा जाए, जो लूप होल्स हों उसको निकाल कर हुकूमत के सामने है कि ये गलतियां आप कर रहे हैं ये हिमाकतें आप कर रहे हैं इसे दुरूस करें लेकिन ना तो ऐसा कौमी असेंबली में हुआ था और आज ना ही ऐसा सिंद असेंबली में हुआ ना ये वन्जाब होने की बजाए पारलिमानी रिवायात की धजियां उड़ाने में अवलीं किरदार अदा कर रहे हैं पारलिमेंटेरियन्स इस वक्त किसी भी तरीके से पारलिमेंटेरियन्स जैसे नहीं दिख रहे हैं इस टॉपिक पे हमारे साथ जो गुफ्तगू करने के लिए महमानान आनलiento High –他是 very senior journalist बहुत श्कुरियाँ पराचNसाँ आपने जॉाइं किया जवेर गुलाम मुस्टाफां हमारे साथ मौझूँ ही जॉाइं किया फाल दिन्सटोप्स में जॉाइं की हा, जोकी तो और मात्र बाचना साहिश अप कहने इस वक्त तलाफ ने करनी है, स्पीच करने दें, सुन लें और उसके बाद फिर बजट की तरफ बढ़ें बहुत शुक्रिया, यही तो अनॉमली है, जब RTS फेल करके इनको लाया गया है तो यही रिजल्ट देंगे वो यही यहीए अजीब है कि हकूमत इतजाज कर रही है, यही पहली दफ़ा मैंने पारलिमेंट में देखा है कि वुदरा खड़े होके इतजाज कर रहे हैं और श्पीकर साथ जो है बजयはいveos K, के वुजरा को बिठांएं, वो हकोमतिनमेंदों को बिठांएं, वो जनाब बंद करके इजलास चले जाते हैं, के नहीं 20 ó के लिए इजलास बंद है, ये पार्टी लीडर्शिप का फर्द होता है कि वो पार्टी लीडर्शिप अपने लोगों को समझाती है कि नहीं आपने एवान चलाना है जिस तरह हमारी हकूमत के लोग ये समझते हैं कि हकूमत चलाना हमारा काम नहीं है मेंगाई कंट्रोल करना हमारा काम नहीं है चीनी की कीमतों को काबू में रखना हमारा काम नहीं है चिकन की कीमतों को काबू में रखना हमारा काम नहीं है यूटिलिटी स्टोर पर मची करॉप्शन को रोकना हमारा काम नहीं है इसी तरह हकूमत समझती है कि पारलेमेंट चलाना भी हमारा काम है हाला कि हमेशा अपोजिशन प्रवोक करती है और हकूमत उसको सूध करती है उसको आहस्ता करती है मामलात को आगे बढ़ती है लेकिन अगर उपर की तरफ से शावाश दी जाए कि डॉक्टर फिर्दोस आश्यकावान गालियां दें बैठकर वो थपड़ मारें बैठकर और उनके सामने बेशक एक मुन्तखिब कौमी असेमली का रुकन हो या एक कमपटिशन का इम्तियान पास करके आने वाली एक खातून एड्मिस्ट्रेटर हो वो अगर इस हद तक लिडर्शिप ने छुटी दी हुई हो तो पर जो कुछ आपने सुना आपके कानों पे यकीन नहीं आए इसी तरह मेरे कानों पे मुझे यकीन नहीं आए क्या सुन रहा हूँ लेकिन यह हुआ इसलिए हुआ के रुज़ड़ा का काम होते है डिलिवर करना ह tort का काम होते है काम कारकर्दगी दिखाना जब आप कारकर्दगी नहीं दिखा सकेंगे, जब आप हकूमत नहीं कर सकेंगे, जब गवर्नेंस के हवाले से आपके जीरो मार्क्स होंगे, तो फिर इस तरह के काम करने से ना तो आपकी पापुलेरिटी बढ़ेगी, ना आपका वो जो फेंस पे सिटर वोटर था, वो कम अ कम आज कानों को हाथ लगा रहा है कि यह हमारे नमाहिंदे और जो मवसूफ आज गालियां दे रहे थे, देखिए, वो इसलामाबाद के नमाहिंदे, इसलामाबाद बिल्कुल, इसलामाबाद पड़ा लिखा शहर जाना जाता है, शौक पराचा साथ, मैं यही गुदारिश कर रहा हूं कि अगर पड़े लिखे शहर के मुन्तखिब नमाहिंदा यह हरकतें कर रहा है, यह भी एवर कर रहा है, उसका एटिचूड यह है, तो फिर दूर दराज के गाउं जहां के आन पड़ लोग हैं, वो आपने जैसा नमाहिंदा बेज दें, तो उन पर हमें क्या ग सबुखत अल्ला साब, यह नैशनल असेंबली में जो अलफाज इस्तमाल किये गए, माओं और बहनों की गालियां दी गए नैशनल असेंबली में, आपोजेशन के साथ आपको वैसे कोई इखतलाफे राय है, तो आप रखिए, उससे तो कोई आपको मना नहीं करता है, या अनिका, कि आपने हमें मौका दिया, बिल्कुल जी, यह मैं समझता हूँ कि एक अफसोसनाक जो हुआ, एक अफसोसनाक वाकिया है, और मैं डिफेंड नहीं करता, अब देखिए जी, पार्लिमेंटरी डिमाकरसी में ट्रेजरी बेंचिस और आपोजेशन, आपोजेशन क बगएर, या ट्रेजरी बेंचिस के बगएर, पार्लिमेंटरी डिमाकरसी ना मुकमल है, बदकिस्मती से, शुरू दिन से, तो दोस्तों ये वीडियो यहां पर होता है, खदम, आप यहां से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में आपने पाकिस्तानी मेडिया, आज के दिन पूरी तरह से फोकस है, पाकिस्तान की संसद में जो हंगामा हुआ है, मतलब जो बिग बॉस बनी है पाकिस्तान की संसद, वो मतलब आप देख सकते हो, पाकिस्तान की संसद में आज की फोटेज, कुछ ऐसी फोटेज सी, जिनको मैं अग तो YouTube मेरा वीडियो बैन कर सकता है, मतलब आप समझ सकते हो कितनी ज़्यादा Abusing और कितनी ज़्यादा मार बिटाई थी, तो उस दजरिये से आज की जो मतलब आप समझ सकते हो वीडियो वाली तो मैं Original वीडियो अप्लोड नहीं कर पा रहा हूँ, उस वहाँ पर जो हुआ उसक पार्टी के लीडर थे सावा सरी, वो बजट को लेकर अपना मतलब इस पीज दे रहे थे, जिसके बाद पाकिस्तान के जो करन पार्टी है, जो में पार्टी है, पीटी आई, उसमें उनके लोगों ने हंगामा शुरू कर दिया, और हंगामा इतना आंगे बढ़ गया, कि मत गालिया हो रही है, उन गालियां को पाकिस्तान की संसद में, जो मतलब सभापती है, वो हिंदोस्तानी भाव को बना दिया गया है, और विराट कोली भी कई बार दिख़ी जा रहे है, मतलब ये है इस पाकिस्तान के जो सभापती, अगर पाकिस्तान में इस तरीके की गालिय दी जारी है तो दोस्तों पाकिस्तान की जो ये गालिया दी गई है basically ये दी गई है पाकिस्तान के जो current party है PDI इमरान खान की party उसके members के द्वारा और वो members बिल्कुल पागल हो गए थे वो मतलब बरदास ही नहीं कर पा रहे थे opposition को तो इस तरीके की situation पाकिस्तान में आती ही रहती है पाकिस्तान में आप देखे तो ये होता रहता है हाला कि मुझे डर लगा कि कहीं किसी दिन पाकिस्तान की parliament में बंदूग बंबला चल जाए तो दोस्तों ये देख सकते हो आप पाकिस्तान की पार्लेमेंट में जो भी कुछ हो रहा है इमरान खान को उससे कुछ लेना देने नहीं इमरान खान पार्लेमेंट में कभी कवार ही आते हैं मतलब बहुत कम उनकी एटेंडेंस पार्लेमेंट में 5-6% है जो की मतलब लगभग लगभग वो कभी कवार ही पार्लियमेंट में आते हैं प्राइम मिनिस्टर के तौर पर और उन पर जोग भी मारे जाते हैं इस बात को लेकर तो दोस्तो ये वीडियो यहां पर होता है खत्म आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कॉमेंट बॉक्स में लिखे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेर करें नोटिफेकेशन बैल को जरूर दबाएं